विश्व पर्यावरण दिवस के उपलक्ष्य में आज यहाँ उपस्थित सभी साधुगण, संतगण, सभी विद्वज्जन और इस क्षेत्र में कार्य करने वाले महानुभावों को मेरा सादर प्रणाम। ये बड़ी ही प्रसन्नता का विषय है कि प्रख्यात जैन आचार्य डॉक्टर लोकेश मुनि जी के मार्गदर्शन में Ahimsa Vishwa Bharti संस्था गत तीन दशकों से पर्यावरण के संरक्षण के लिए कार्यरत है। पर्यावरण संरक्षण के प्रति जागरूकता के उद्देश्य से प्रख्यात आध्यात्मिक गुरु जग्गी वासुदेव जी, स्वामी रामदेव बाबा जी, AcharyaLokesh मुनि जी तथा बीके शिवानी जी विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर आज मुंबई में हजारों श्रोताओं को संबोधित करेंगे। हम सबके लिए ये एक स्वर्णिम अवसर है। मुझे बताया गया कि Ahimsa Vishwa Bharti संस्था द्वारा आयोजित पर्यावरण संरक्षण महाकुंभ में देश विदेश से हजारों लोग प्रत्यक्ष रूप से तथा लाखों लोग इंटरनेट के माध्यम से इस कार्यक्रम में जुड़ रहे हैं। मैं स्वयं ये मानता हूं कि साधु संत आचार्यों ने जब भी कोई कार्य अपने हाथ में लिया है उसे अपार सफलता मिली है। आज हमारे सामने पर्यावरण संरक्षण एक बहुत बड़ी समस्या बन गई है। इसीलिए पर्यावरण संरक्षण द्वारा शांति और सद्भावना की दृष्टि से ये एक बहुत बड़ा कदम है। मैं इस आयोजन का बहुत स्वागत करता हूं और इस आयोजन से जुड़े सभी कार्यकर्ता पदाधिकारियों को बहुत शुभकामनाएं देता हूं। जलवायु परिवर्तन एवं पर्यावरण में गिरावट आज वर्तमान में बहुत बड़ी समस्या बनी है। आज पृथ्वी का तापमान बढ़ रहा है, ओजोन की परत को क्षति पहुंच रही है और ग्लेशियर्स भी पिघल रहे हैं। हमारे किसान बंधुओं को भी कभी कम बारिश तो कभी जोरदार वर्षा का सामना करना पड़ रहा है। इन समस्याओं से निपटने के लिए महाराष्ट्र की सरकार ने कई ठोस कदम उठाए हैं। विश्व बैंक की सहायता से नानाजी देशमुख कृषि संजीवनी परियोजना बनाई गई है। हर ब्लॉक के स्तर पर वेदर स्टेशन बनाए जा रहे हैं। महाराष्ट्र में जल संधारण की दृष्टि से अपूर्व काम ये पिछले चार साढ़े चार वर्षों में महाराष्ट्र की जनता ने महाराष्ट्र के सरकार के साथ किया है। आज सोलह हजार गांवों में उन गांवों को अकाल से मुक्त करने के लिए वहां पर जलयुक्त शिवार के माध्यम से बड़े पैमाने पर जल संधारण का काम हम लोग कर पाए हैं। और मुझे यह लगता है आने वाले दिनों में पर्यावरण पूरक इस प्रकार के जल स्रोतों का निर्माण महाराष्ट्र में बड़े पैमाने पर हम लोग कर पाएंगे। आज बड़ी खुशी की बात है कि सभी विख्यात धर्मगुरु पर्यावरण रक्षण हेतु एक मंच पर आए हैं। अध्यात्म के माध्यम से ही पर्यावरण संरक्षण को गति देना संभव है। हमारे वेद हो या पुराण या फिर किसी भी धर्म का धर्म ग्रंथ, सभी प्रकृति को पूजते हैं। प्रकृति तो जीवनदायिनी है। पृथ्वी, पानी, हवा प्रदूषित होने के कारण जनजीवन प्रभावित होते हम आज देख रहे हैं। मुझे केवल यकीन ही नहीं बल्कि यह विश्वास है कि यह सम्मेलन पर्यावरण जागृति के लिए एक मील का पत्थर साबित होगा। Ahimsa Vishwa Bharti और Acharya Lokesh मुनि जी, इन्हें इस आयोजन हेतु फिर एक बार बहुत बहुत बधाई देता हूँ और आप सभी विद्वज्जनों को प्रणाम करता हूँ। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।